नमस्कार दोस्तों, mppscprelims यानी कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा की बात करें तो प्रीलिम्स की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के मन में अभी बड़ी ही विडंबना चल रही थी पेपर को लेकर। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर मेरे पास कमेंट कर रहे थे कि सर एग्ज़ाम 19 जून को होगा या नहीं। इस वजह से चूँकि बहुत सारे आ, हमें ऐसी सूचना मिल रही है या हमारे पास ऐसी जानकारी आ रही है कि एग्ज़ाम को लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे मन में उठ रहे हैं, तो सर क्या एग्ज़ाम हो पाएगा या नहीं, ऐसे बहुत सारे डाउट स्टूडेंट के मन में थे। और उसकी वजह से हो क्या रहा था कि वह अपनी जो तैयारी है उस तैयारी में अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पा रहे थे। साथियों, मैंने पहले भी अपने वीडियो में बात की थी कि देखिए, आपका काम केवल पढ़ना होता है, आपका काम केवल मेहनत करना होता है, परिश्रम करना होता है, रिजल्ट और एग्ज़ाम लेना आपके हाथ में नहीं है। और इसी बात को मैं काफ़ी पहले से दोहराते हुए आया हूँ और मैंने कहा था कि अगर आप इन बातों पर ध्यान देंगे और तैयारी को कंटिन्यू नहीं रखेंगे तो यकीन मानिए कि आप इसकी वजह से स्वयं का ही नुकसान कर पाएंगे। तो एक बहुत अच्छी सूचना आप सभी के सामने है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी mppsc की ओर से। मेरे साथियों, mppsc द्वारा अभी हाल ही में एक सूचना यहाँ पर जारी की गई है, जिसमें आप देखिए कहा क्या गया है। यहाँ पर शुद्धि पत्र क्रमांक दिनांक 30/5/2022 यानी हाल ही में ये आ, जो कह सकते हैं इंफॉर्मेशन है, ये इंफॉर्मेशन यहाँ पर डाली गई है। इसमें क्या कहा गया है कि राज्य सेवा परीक्षा 2021 यानी कि यहाँ पर स्टेट सर्विसेज एग्जाम और राज्य वन सेवा यानी स्टेट फॉरेस्ट सर्विस एग्जाम 2021 की बात करें, कहने का मतलब जो आपका एग्जाम 19 जून को होना है, सीधे तौर पर अगर हम बात करें तो उस एग्जाम की बात करें तो उसके संबंध में ये नोटिफिकेशन है। क्या कहा गया है mppsc मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा कि राज्य सेवा परीक्षा 2021 और राज्य वन सेवा परीक्षा 2021 राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा के आयोजन की सूचना। इस जो नोटिफिकेशन है, ये जो सूचना है, इसमें बताया गया है राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा के आयोजन की सूचना के बारे में कि जो आपकी परीक्षा तिथि है 19/6/2022, इसके प्रवेश पत्र की उपलब्धता दिनांक 10/6/2022, यानी कि कहने का मतलब ये है कि आपका जो ये एग्ज़ाम है, इस एग्ज़ाम का प्रवेश पत्र आपको 10 तारीख को देखने को मिलेगा और यह चीज़ यहाँ पर यह दर्शाती है कि आपका एग्ज़ाम होना है। आयोग द्वारा और क्या बातें कही गई है उसे हम देखते हैं। इसमें कहा गया है कि आयोग द्वारा मध्य प्रदेश शासन के विभिन्न विभागों के प्रशासनिक पदों की पूर्ति हेतु राज्य सेवा परीक्षा 2021 यानी स्टेट सर्विस एग्जाम 2021 और का विज्ञापन यहाँ पर 10 2022 दिनांक 22/12 2021।
तथा राज्य वन सेवा परीक्षा यानी स्टेट फॉरेस्ट सर्विस एग्जाम 2021 का विज्ञापन 22/12/2021 को आयोग की वेबसाइट, जो आपकी वेबसाइट दिख रही है, यहाँ पर जारी किया गया था। आप सभी जानते हैं इसका नोटिफिकेशन कब आया था, 22/12/2021 यानी कि 22 दिसंबर 2021 को। तो इसमें क्या कहा गया है कि उक्त विज्ञापनों के संदर्भ में राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 19/6/2022 को प्रदेश के सभी बावन जिला या संभाग मुख्यालयों में निम्नानुसार दो सत्रों में आयोजित की जाएगी। कहने का मतलब यह है कि अच्छे से मेरी बात को ध्यान से सुनिए कि आपका एग्ज़ाम उन्नीस छः को ही होगा और प्रदेश के सभी बारह बावन जिलों और संभाग में यह परीक्षा आयोजित होगी। इसका समय भी बता दिया गया है कि प्रातः 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक, यानी कि सुबह आपका 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक जीएस फर्स्ट यानी सामान्य अध्ययन का प्रश्न पत्र रहेगा और दोपहर पश्चात यानी कि सवा दो बजे से सवा चार बजे तक सामान्य अभिरुचि परीक्षण, कहने का मतलब ये कि जो आपका सीसेट है उसका एग्ज़ाम रहना है। तो मेरे ख्याल से आप सभी का भ्रम दूर हो गया होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट इस बात में थे कि सर एग्ज़ाम होगा या नहीं, हमारी पढ़ाई नहीं हो पा रही है। और क्या कहा गया है कि उक्त परीक्षा हेतु प्रवेश पत्र दिनांक दस छः दो हज़ार बाईस से, यानी 10 तारीख आपका जो 10 जुलाई है, 10 जुलाई 2022 से W W W dot M P online dot G O V dot in W या ये जो आपकी साइट दी गई है यहाँ पर डाउनलोड हेतु उपलब्ध होंगे। कहने का मतलब 19 जून को ही आपका एग्ज़ाम होना है। ध्यान रखिए मेरे प्यारे साथियों, आपका एग्ज़ाम 19 जून को ही होना है और इसका प्रवेश पत्र भी आपको कब मिल जाएगा, 10 तारीख को प्रवेश पत्र आपको मिल जाएगा। प्रवेश पत्र डाउनलोड करने हेतु एमपी ऑनलाइन के कियोस्क की सेवाएं भी प्राप्त की जा सकती है। इस हेतु पाँच रुपये आपका पोर्टल शुल्क दे होगा। साथ ही अभ्यर्थी प्रवेश पत्र में दिए गए निर्देशों का अनुपालन करते हुए परीक्षा में सम्मिलित हो। तो मेरे साथियों, अब मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर बता रहा हूँ कि मैं काफ़ी पहले से, लगभग चार महीने पहले से आपसे कहता आया हूँ कि देखिए आप, मैं पहले से कहता आया था कि आप इस बात में ना उलझे कि सर एग्ज़ाम कब होगा, रिज़ल्ट कब आएगा, ये सभी चीज़ें हमारे हाथ में होती नहीं है। आप सभी अभी इस भ्रम में थे कि शायद एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा, इस वजह से हमारी पढ़ाई नहीं हो रही या एग्ज़ाम हो पाएगा या नहीं। ऐसे बहुत सारे चीज़ें, यहाँ तक कि पंचायत चुनाव को लेकर आपको एग्ज़ाम को लेकर यहाँ पर थोड़े से डाउट थे। तो मेरे साथियों, अब आपका डाउट क्लियर हो चुका है। अब आपके सामने मात्र 19 या 20 दिन बचे हुए हैं। अब आप समझिए कि इन 19 से 20 दिन को कैसे यूटिलाइज करना है, कैसे इनका उपयोग करना है। यकीन मानिए, इन 19 से 20 दिन में अगर आपने पहले से बहुत अच्छी तरीके से तैयारी नहीं की है तो आप इन 19 से 20 दिनों में केवल एवरेज अंक ही प्राप्त कर पाएंगे।
एवरेज का मतलब आप समझते हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं बहुत पहले से कहता आया हूँ और मेरी बातें कई स्टूडेंट्स को हमेशा कड़वी लगती थी, हमेशा कहते थे कि सर आप ये किन बातों को लेकर बैठ जाते थे। मैं कहते आया हूँ कि ना ही तो रिजल्ट आपके हाथ में होता है और ना ही एग्ज़ाम आपके हाथ में होता है। और मैं पहले से कहता आया हूँ कि एग्ज़ाम भी हो जाता है, रिजल्ट भी आ जाता है और हम केवल इन्हीं बातों में उलझे रहते हैं कि यार एग्ज़ाम कब होगा और नोटिफिकेशन आ जाता है, एग्ज़ाम हो जाता है। जो सीरियस तौर से जो विद्यार्थी मेरे साथ ही तैयारी करते हैं वे रिजल्ट में अपना नाम पाते हैं और अंतिम रूप से चयन ले लेते हैं। अब आपके मन में ये डाउट आ रहा होगा कि सर अब तो हमारे पास मात्र 20 दिन भी नहीं बचे हुए हैं, अब हमारा क्या होगा, अब हम तैयारी कैसे करें, इन 20 दिनों में हम क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें। चूँकि हम तो सिर्फ इसी उसमें थे कि शायद एग्ज़ाम को लेकर हमारे मन में बहुत सारे डाउट थे, इसलिए हम अपना 100% नहीं दे पा रहे थे। लेकिन मैं पहले से कहते आया था कि इन बातों पर ध्यान मत दीजिए, आपका जो काम है उसे करते रहिए। लेकिन अगर अब भी आपके कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके बताइए कि तैयारी कैसे करनी है, इन कम दिनों में हम क्या पढ़े क्या छोड़े। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें कि कितने घंटे पढ़े, किस तरीके से तैयारी करें, टेस्ट सीरीज लगाए या नहीं लगाए, साथ ही नोट्स को कैसे पढ़े, कैसे इन कम दिनों में ज़्यादा अंकों की तैयारी करें। अगर ऐसे आपके डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मुझसे जितना हो सकता है मैं कोशिश करूंगा कि आपको बेहतर मार्गदर्शन दे सकूं। और अगर आपने वास्तव में इतने टाइम तक मेहनत की है तो यकीन मानिए आप सफल ज़रूर होंगे, आप 100% सफल होंगे। और अगर आपने यूं ही मजाक में ये टाइम निकाला है तो यकीन मानिए आपको ये दिन बहुत अखरने वाले हैं। तो साथियों मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। ये रही एक महत्वपूर्ण सूचना, तो अब अभी से लग जाइए, बिल्कुल अपना 100% दे दीजिए। अब इस बात से निकल आइए कि हमारा रिजल्ट क्या रहेगा, क्या होना है, मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं। बस हमें इन 20 दिनों में, 18 दिनों में अपना 100% देना है। बहुत बहुत धन्यवाद।